सब्सक्राइब करें मेरे इस YouTube चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज मैं आप सभी को शुक्र पर्वत के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा और यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ जो आड़ी रेखा होती है वो क्यों यहाँ पर अननेसेसरी वरीज यानी अनावश्यक चिंताओं को सबसे ज़्यादा व्यक्त करती है, या फिर जो सीधी खड़ी रेखा है वो क्यों अपॉर्चुनिटीज़ को बताती है, शुक्र माउंट का पॉजिटिव होना क्यों लाइफ में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, या हस्तरेखा में शुक्र का सबसे शुभ होना ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। तो सबसे पहले शुक्र के बारे में जान लीजिए। अंगूठे के पास का ये जो पोर्शन आप देख पा रहे हैं जिस पे मैंने राउंड किया है और अभी राइट का मार्क भी किया है, ये आपका शुक्र का एरिया है। और life line जब अच्छा खासा कवर लेता है तब शुक्र को सबसे ज़्यादा एरिया मिल पाता है। तो शुक्र का अच्छा होना ज़रूरी इसलिए होता है क्योंकि शुक्र आपका कारक है स्पाउस का, सेक्स लाइफ का, किडनीज का, sex organ, dance, music, entertainment और वो जितने भी कारक जिससे आपको खुशी मिलती हो, हैप्पीनेस आता हो, उन सब का कारक होता है आपका शुक्र। शुक्र यहाँ पर आपके रिलेशनशिप के बारे में भी बताता है कि कितना रिलेशनशिप रहेगा, कैसा लॉन्ग लास्टिंग रहेगा या शॉर्ट पीरियड में रहेगा, आप ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हैं, दूसरों को ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं या फिर दूसरों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाते हैं, इन सब के बारे में शुक्र यहाँ पर आपको बताता है। शुक्र हाथ में अगर पॉजिटिव हो तो नॉर्मली ऐसे लोगों की लाइफ लॉन्ग लाइफ देखने को मिलती है, हेल्दी लाइफ होता है और सुपर इंटेलिजेंट ऐसे लोग देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ शुक्र जब अच्छा होता है तो जीवन में धन भी बहुत आता है, धन की कहीं से कहीं तक कोई कमी नहीं होती है। ऐसे लोग ट्रैवलिंग करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, ऑटोमोबाइल इन सारी चीज़ों का नॉलेज बहुत अच्छा होता है, यानी हर प्रकार की लग्जरीज और सुख सुविधा ऐसे लोगों के जीवन में देखने को मिलती है। All kind of luxuries and happiness यहीं से आपको शुक्र से ही देखने को मिलेगा। रोमांच, शादी, मनी, इन सब का कारक शुक्र है। तो शुक्र का इसीलिए हाथ में होना इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, अच्छा होना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना जाता है। तो ये अच्छा कैसे देखा जाएगा? जब शुक्र माउंट आपका अच्छा खासा एरिया ले, उभरा हुआ हो, तो ऐसे लोगों के जीवन में हर प्रकार की सुख सुविधाएं रहती हैं। इनको ढूंढना पड़ जाएगा कि इनके पास कमी किस चीज़ की है, जब शुक्र अच्छा खासा उभरा हुआ होता है तो। अब ये ओवर डेवलप अगर शुक्र हो गया तो ऐसे व्यक्तियों के अंदर कामुकता ज़्यादा देखने को मिलती है, सेक्स के प्रति अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा रहता है। यही रीज़न है कि अपोजिट जेंडर के प्रति अट्रैक्शन बहुत जल्दी फील करने लगते हैं, सेक्स प्लेजर की रिक्वायरमेंट्स बहुत ज़्यादा होने लगती है। इसके साथ साथ ऐसे लोग बहुत ज़्यादा शौकीन किस्म के भी देखने को मिलते हैं, कुछ ना कुछ शौक इन लोगों को देखने को मिलता है और बहुत खर्चीला हाथ भी नॉर्मली देखने को मिलता है। लेकिन आप इनको देखेंगे तो बहुत ज़्यादा चार्मिंग, हैंडसम, मतलब चेहरे से नूर टपकेगा जिनका शुक्र बलवान है, क्योंकि शुक्र आपके एक प्रकार से चमक जो होती है चेहरे की उसको भी इंडिकेट करता है, क्योंकि शुक्र कहीं ना कहीं अट्रैक्ट करता है। अब वही शुक्र अगर ख़राब हो गया, ख़राब कैसे? ये जो life line है इसने कम एरिया लिया, शुक्र यहाँ पर दबा हुआ है, उभरा हुआ नहीं है। अभी मैं लाइंस की बात कर ही नहीं रहा हूँ, मैं सिर्फ शुक्र पर्वत के विषय में अभी आपको जानकारी दे रहा हूँ, तो उसको समझने का प्रयत्न करिएगा। तो यहाँ शुक्र इस प्रकार से कम एरिया ले रहा है, life line से दब गया है, आपको देखने को मिल रहा है कि वहाँ पे कुछ धब्बे हैं या डेवलप है ही नहीं। तो ऐसे लोगों के जीवन में एक एक सुख सुविधाओं के लिए तरसना तक पड़ जाता है, बहुत मुश्किल से मिलती है। संत से कम जीवन नहीं होता, क्योंकि शुक्र डेवलप ही नहीं है, उस प्रकार से पॉजिटिव साइन भी उस पर अगर नहीं है, तो इन सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलती है। जो जो शुक्र की ये रिक्वायरमेंट्स या जो शुक्र रिप्रेजेंट करता है, जैसे आपके मैरिड लाइफ को, आपकी लग्जरियस लाइफ को, इन सारी चीज़ों में फिर कमी देखने को बहुत ज़्यादा मिलती है। पैसा आता खूब है पर इधर उधर चल जाएगा, लेकिन सुख सुविधाएं नहीं बढ़ेगी। तो इसीलिए शुक्र का होना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब मैं आता हूँ सबसे मेन करियर पे कि जो शुक्र पे यहाँ पर आप देख पा रहे हो, जैसे इसी हाथ के एग्जाम्पल में ले लेते हैं कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो आड़ी रेखा है। अब शुक्र पर्वत में क्या कमी है यहाँ पे? मेरे हिसाब से कोई भी कमी नहीं है इस हाथ में, लेकिन यहाँ की जो आड़ी रेखा ये क्या कर रही है? तनाव दे रही है। यानी ऐसे व्यक्ति के पास हर चीज़ है, दुनियादारी का सारा जो रिक्वायरमेंट होना चाहिए या फिर जो जो लोगों का सपना होता है वो सारी की सारी चीज़ें हैं, कहीं से कहीं तक किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है, लेकिन तब भी ये क्या व्यक्त कर रहा है? अनावश्यक चिंताओं को। ये शुक्र पर जब आड़ी रेखा होती तो ऐसे व्यक्ति के पास चाहे दुनिया भर की जितनी भी खुशी आप ला करके दे दो, ये व्यक्ति अंत में जा करके चिंतित होगा, परेशान हो जाएगा या फिर कंफ्यूज हो जाएगा या फिर किसी न किसी वे में चिंता लेकर के अपने आप को डिप्रेस करने वाला देखने को मिलेगा। और अगर यही आड़ी रेखा खूब सारी मौजूद है तो अब चिंता किस चीज़ की होगी? फैमिली को लेकर के सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि फैमिली, शादी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस लोगों के लिए रख रहा है, तो इस चीज़ को लेकर के ज़्यादा चिंता रहती है। एक्स्ट्रा अफेयर्स होने के योग रहते हैं तो उसके बारे में फिर चिंता बढ़ जाती है, फिर मनी के बारे में बढ़ जाती है। तो ले दे करके ये इस प्रकार से आपको जो है चिंतात्मक गतिविधि ज़्यादा दे देता है जब शुक्र यहाँ पर इस प्रकार से नेगेटिव हो आड़ी रेखाओं के द्वारा। शुक्र के मात्र एक दो उपाय करने से ही ये चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखें तो यहाँ जब सीधी खड़ी रेखा आपको इस प्रकार से देखने को मिले तो ये बताती है अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में कि आपके लाइफ में शुक्र अच्छा हो या ना हो, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ तो बहुत बढ़िया आने वाली है। बस उस अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करना है, आगे निकलना है। साथ ही साथ सहयोग भी दूसरों का अच्छा मिलेगा, रिलेशनशिप भी अच्छे रहने के आसार आपके यहाँ पर बनने लगते हैं। तो इस प्रकार से शुक्र पर आड़ी रेखा हो तो नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, और अगर सीधी खड़ी रेखा हो तो लाइफ में अपॉर्चुनिटी, सुख सुविधाएं और सहयोग, ये इन सारी चीज़ों की प्राप्ति होती है। तो इसी के बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी देना चाह रहा था। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया हो। कुछ प्रश्न अगर रह गया हो तो ज़रूर पूछें, कुछ और अगर जानकारी पानी हो शुक्र के विषय में, डाउट हो, ज़रूर पूछ सकते हैं। तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।